आगे मास, कुरे मास, मोराई मास, ये ऐसे पैटर्न्स हैं जो कि बल्कि ये वर्ड्स हैं, इनसे ते फॉर्म जुड़ के पैटर्न बन जाता है। तो ये एक ऐसे पैटर्न्स हैं जो कि हमें काफ़ी कंफ्यूज करते हैं, स्पेशली जब हम n5 को एंड कर रहे होते हैं और एंडिंग में ये पैटर्न्स आते हैं तो हमें लगता है कि ये तो बहुत ही मुश्किल है। इसमें अगर सिर्फ मीनिंग को देखा जाए तो टू टेक फ्रॉम होता है या फिर टू गिव होता है, लेकिन ये इतने आसान नहीं होते सीखने। तो इसकी प्रॉपर एक्सप्लेनेशन, प्रॉपर एग्जांपल्स की ज़रूरत होती है। तो अब अगर आप एक बार सुन लेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। पूरी पूरी हमारी ये कोशिश है कि आपको सिंपलर फॉर्म में बहुत ही आसान तरीके से इस पैटर्न को हम सिखा पाएँ। Welcome to Nihongomax, मेरा नाम है रवि। चलिए शुरू करते हैं।
आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम आगेमास, मोराईमास और कुरेमास को कैसे बता सकते हैं। तो इसका सिंपल सा मतलब है, आगेमास को आपको याद रखना है दिया की तरह, मुराईमास को आपको याद रखना है मिला की तरह, और कुरेमास को आपको याद रखना है किसी ने मुझे दिया की तरह। तो इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। वाताशी वा हाहानी हानाओ आगेमाशिता, इसका मतलब है मैंने मम्मी को फ्लावर्स दिए, which means एक पर्सन ने दूसरे पर्सन को कुछ दिया। सेकेंड, वाताशी वा हाहानी तोकेयो मोराईमाशिता, एक पर्सन को दूसरे पर्सन से कुछ मिला, जैसे मैं मुझे मम्मी से फ्लावर्स मिले। तीसरा सेंटेंस है कुरेमाशिता। कुरेमाशिता में आपको हमेशा याद रखना है जो चीज़ मिलेगी वो या तो मुझे या मेरी फैमिली मेम्बर में किसी को मिलेगी, तभी आप कुरेमाशिता यूज़ कर सकते हो। और इसको पता लगाने का एक दूसरा डिफरेंस है पार्टिकल। इन दोनों में आगेमास और मुराईमास के केस में हमेशा जो नी पार्टिकल होगा वो किसी और पर्सन के साथ होगा, जैसे यहाँ पे हाहा के साथ है, वाताशी के साथ नहीं है। बट मुराई कुरेमास के केस में हमेशा पार्टिकल जो है वो वाताशी नी रहेगा। और अगर कोई और मेंबर है, जैसे यहाँ पे तो हाहा ही है which is my family member, but मान लो आपको बोलना है कि मुझे गोविंद सर से वॉच मिली, तो गोविंद सर वा वाताशी नी तोकेयो कुरेमाशिता हम बोल सकते हैं। या फिर गोविंद सर ने मेरी छोटी बहन को चॉकलेट्स दी, बट because जो मेरी सिस्टर है वो मेरे से ज़्यादा क्लोज है, मेरी फैमिली मेम्बर है, तो हम इमोतो नी भी लगा सकते हैं, इमोतो नी चॉकोरेतो कुरेमाशिता। सो हाहा वा वाताशी नी तोकेयो कुरेमाशिता का मतलब हो गया मम्मी ने मुझे वॉच दी। सो बेसिकली आप देखोगे कि इन दोनों ही सेंटेंसेस में जो एक्शन हो रहा है वो सेम हो रहा है, एक्शन क्या है कि मम्मी ने मुझे वॉच दी है, बट हम इन दोनों को बस अलग अलग तरीकों से बोल रहे हैं। जैसे एक में हम बोल रहे हैं कि मुझे मम्मी से वॉच मिली, दूसरे सेंटेंस में हम क्या बोल रहे हैं, मम्मी ने मुझे वॉच दी। दोनों में ही एक्शन सेम हो रहा है, वॉच मिली है, मुझे मिली है, मम्मी से मिली है। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसे बोलना चाहते हो। एक छोटा सा डिफरेंस और होता है, मोराई माश्ता थोड़ा सा तब आता है जब कोई काम आप किसी को बोल के करते हो। जैसे इस सेंटेंस में जो तोके है वो शायद मैंने मम्मी को बोला होगा कि मम्मी मुझे वॉच दिला दो, मम्मी मुझे वॉच दे दो, तो मम्मी ने मुझे वॉच दिला दी। दूसरा जो कुरे माश्ता होता है वो मम्मी ने अपनी मर्जी से मुझे वॉच दे दी। तो ये एक छोटा सा डिफरेंस होता है, बट ऐसा अगर आप याद नहीं भी रखोगे तो भी चलेगा, बट आपको मीनिंग क्लियर होना चाहिए कि आगे माश्ता एक पर्सन ने किसी और पर्सन को कुछ दिया, ये कभी भी सेल्फ के केस में यूज़ नहीं हो सकता। हम ऐसे नहीं बोल सकते कि आ, मम्मी ने मुझे वॉच दी के लिए हम ऐसे नहीं बोल सकते हा वा वाताशिनी तो के यो आगे माश्ता। मुझे दिया के लिए आपको हमेशा कुरे माश्ता ही यूज़ रखना पड़े, यूज़ करना पड़ेगा। सो ये एक छोटा सा डिफरेंस है जो आपको याद रखना पड़ेगा। बाकी मोराई माश्ता और कुरे माश्ता में एक्शन सेम होता है, बस बोलने का तरीका अलग होता है। एक में हम बोलते हैं कि ये मुझे इस पर्सन से मिला, दूसरे में हम बोलते हैं इस पर्सन ने मुझे ये दिया। और आपको पार्टिकल्स का ध्यान रखना है। कुरे माश्ता में हमेशा वाताशिनी या फिर मेरी फैमिली का कोई जो भी मेरे से क्लोज पर्सन है उस पर्सन को हम यहाँ रखते हैं, नी पार्टिकल के साथ रखते हैं। और मुराइमास के केस में जिस पर्सन से वो चीज़ मिली होती है उस पर्सन को हम नी पार्टिकल के साथ रखते हैं। I hope आपको जो डिफरेंस है वो क्लियर हो गया होगा। और आपने इसके साथ ते आगे माश्ता, ते मोराई माश्ता या फिर ते कुरे माश्ता पढ़ा होगा, तो इनका मीनिंग भी सेम ही होता है। इसमें बस हम एक एक्शन ऐड कर देते हैं उसके बीच में। इस पर्सन से मुझे ये काम हो के मिला, सॉरी वो इसका है, इस पर्सन ने मुझे ये काम करके दिया, इस पर्सन से मुझे ये काम होके मिला, इस पर्सन ने मेरे लिए इस काम को किया। जैसे मान लो इसी सेंटेंस में हम काते लगा लेते हैं बीच में, वदाशिवा हाहानी हानाओ काते आगे माश्ता, मैंने मम्मी को फ्लावर्स खरीद कर दिए। वदाशिवा हाहानी तोकेयो काते मोराई माश्ता का मतलब मम्मी ने मुझे वॉच खरीद, मम्मी से मुझे वॉच खरीद कर मिली। वदाशिवा हाहानी तोकेयो काते कुरे माश्ता, सॉरी हाहावा वताशिनी तोकेयो काते कुरे माश्ता का मतलब हो गया कि मम्मी ने मुझे वॉच खरीद कर दी।
मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो से पूरी तरह से समझ आ गया होगा कि इन पैटर्न्स में डिफरेंस क्या है या इनमें सिमिलैरिटी क्या है और इनको कैसे यूज़ करेंगे। सिमिलरली अगर आपको अपने एग्जाम्पल्स बना के हमें शो करने हैं तो आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं और साथ साथ ज़रूर जाइए nihongomax डॉट कॉम पर, जिसमें मैंने अपनी पूरी कोशिश करी है आपको आसान से आसान तरीके से आपको ये पैटर्न्स की सिमिलैरिटी और डिफरेंसेस समझ आ जाएं। Thank you so much.
Run.